हेलो एवरीवन, तो मेरा नाम है आशुतोष और मैं आपके लिए लेकर आया हूँ बहुत ही इंट्रोडक्टरी वीडियो जिसमें आपको इंट्रोडक्शन दूंगा कि Basics of Electronics क्या होता है, रोबोटिक्स की क्लासेस मैं कैसे लेता हूँ। Because आपको पता ही है कि मेरे बारे में मैं एक इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियर हूँ, उसके साथ ही साथ मैं एक रोबोटिक्स ट्रेनर भी हूँ जिसमें हम आपको रोबोटिक्स के बारे में बेसिक्स बताते हैं और इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में भी बताते हैं ताकि आप कुछ अपना खुद का प्रोजेक्ट्स बना पाओ। तो बहुत लोगों को ये सारी जानकारी नहीं होती है। मैं इसके लिए पूरे एक प्लेलिस्ट तैयार करूंगा जिसमें आपको स्क्रैच से, बिल्कुल बेसिक से आपको सारी चीज़ें सिखाई जाए। लेकिन आज की जो वीडियो है उसमें मैं एक इंट्रोडक्शन देने वाला हूँ कि एटलीस्ट आपके दिमाग में एक आइडिया बने कि आखिर जो भी चीज़ें हम देखते हैं, हमारे आसपास की जो भी Electronics gadgets हैं, आखिर उनकी चीज़ अंदर है क्या, राइट। वो एक कॉन्सेप्ट बिल्डअप वाला एक वीडियो है आपके लिए और इसमें आपको एकदम स्क्रैच से सारी चीज़ें बताऊंगा और ऐसे रियल लाइफ एग्जांपल्स दूंगा। और ऑब्वियसली मैं ये सारी चीज़ें अपने स्टूडेंट्स के साथ इम्प्लीमेंट भी कर चुका हूँ, तो मुझे ये लगा कि ये चीज़ें आपसे ज़रूर शेयर करनी चाहिए ताकि आपके दिमाग में भी एक चीज़ बिल्डअप हो जाए कि और भी जो भी रियलिस्टिक चीज़ें हम आजकल देख रहे हैं, जो भी हमारे आसपास के गैजेट्स हैं, उनको किस तरीके से फील करना है और समझना है। क्योंकि आज का जो युग है, आज का जो एरा है, उसमें आपको एटलीस्ट अपडेटेड रहना पड़ेगा। आपके आसपास चीज़ें कैसी चल रही हैं, क्या हो रहा है और किन सब चीज़ों से आप वाकिफ़ नहीं हैं, मतलब आप जानकार नहीं हैं उसके बारे में। तो वही सारी चीज़ों को देखते हुए मैंने सोचा कि एक इंट्रोडक्टरी वीडियो आपके लिए बनाई जाए जिसमें सारी चीज़ें क्लियर की जाए। तो जैसा कि मैंने बोला कि आपको आसपास की चीज़ों से अपडेटेड रहना चाहिए कि कैसी टेक्नोलॉजीज हमारे अभी अपकमिंग एरा में आ रही हैं, तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक प्लेलिस्ट बनाई है जिसमें मैं लेटेस्ट Technology Gyan की चीज़ें अपलोड करते रहता हूँ। आप भी वो चेकआउट कर सकते हैं, राइट। आपको उसका लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। लेकिन साथ ही साथ मैं एक और चीज़ बता दूँ, जैसे मेरे स्टूडेंट्स और मेरे, अ, सब्सक्राइबर्स की ऐसी नीड थी, उनकी एक रिक्वेस्ट थी कि सर आपने अपने बारे में एक Portfolio भी अपना बताइए कि आखिर आपने क्या-क्या अचीव किया है, ताकि पेरेंट्स को भी हमारे साथ एक कनेक्शन बिल्डअप हो पाए कि आखिर जो बच्चे इन्फॉर्मेशन इस चैनल के थ्रू ले रहे हैं तो उनका मेंटोर, उनका टीचर आखिर किस तरीके की क्वालिफिकेशंस रखता है और वो सही डायरेक्शन में जा रहे हैं कि नहीं। तो इसके लिए भी मैं अपने एक Portfolio वीडियो का पूरा एक आपके लिए साथ वीडियो शेयर करूंगा और मैं लिंक में दूंगा डिस्क्रिप्शन में, मेरे Portfolio का लिंक रहेगा, आप उसको वेबसाइट की तरह से उसको विजिट करके मेरे सारे बारे में अचीवमेंट्स देख भी सकते हैं। उसको मैं यहाँ पे पिंग भी कर देता हूँ ऊपर, आप देख पा रहे हो, तो आप वहाँ पे जाके प्लीज़ उसको गो थ्रू कीजिए मेरे बारे में और जो भी अपडेट्स है वहाँ पे अपलोड करता रहूँगा। चलिए शुरू करते हैं आज की जो चीज़ जो मैं बताना चाह रहा हूँ। सबसे पहले आपको बता दूँ कि आज का जो टॉपिक है, मैंने, अ, ये एग्जाम्पल मतलब स्टार्टिंग से अपने हिसाब से ये सोचा और मुझे नहीं लगता आप पूरी यूट्यूब पे इस तरीके का एक बेसिक एग्जाम्पल देख पाओगे जो कि मैंने रिलेट किया है। ऑब्वियसली सबके अपने अपने टिप्स एंड ट्रिक्स होते हैं, तो मैंने भी ये ट्रिक ईजाद की है ताकि आपको अच्छी तरीके से मैं चीज़ें समझा पाऊँ।
तो आज का जो टॉपिक है वो ये है कि कैसे आप ये चीज़ें समझ पाएँ कि आखिर एक इलेक्ट्रॉनिक जो गैजेट होता है उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं और उनको हम किस तरीके से किस वर्ड्स में बोलते हैं, तो और वो कैसे आपके दिमाग में रहेगी, कैसे याद रख सकते हो, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर मैं एक एग्जांपल लूँ तो आपके दिमाग में एक पिक्चर क्रिएट करनी पड़ेगी, एक विजुअलाइजेशन आपको बनाना है। तो दोनों साइड में एक दो वर्ल्ड लेते हैं, राइट। हमारे राइट हैंड साइड में अभी के लिए इस साइड में मैं इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया की बात करूंगा, आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। एक साइड में आपको इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया दिखेगी और एक साइड में आपको दिखेगा इंग्लिश दुनिया। कैसे मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, मैं आज बताने वाला हूँ, पहले फिर से आपको बता दूँ मैं क्या बताने वाला हूँ। मतलब आपको ये डिफरेंसेस समझ में आ जाएंगे कि Electronic Components क्या होते हैं, सर्किट्स क्या होते हैं और गैजेट्स क्या होते हैं। मैं तीन लेवल में बताऊंगा तो अच्छे से समझना। सबसे पहले मैंने बोला इधर की साइड हमारी है इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया और इधर की साइड है हमारी इंग्लिश दुनिया। तो सबसे पहला क्वेश्चन अगर आप मैं आपसे पूछूं कि आप बताइए इंग्लिश, हम पहले इंग्लिश से शुरुआत करते हैं। तो इंग्लिश में सबसे स्टार्टिंग में जब आपने बचपन में इंग्लिश पढ़ना शुरू किया था तो सबसे बेसिक चीज़ आपको क्या मिली थी, सबसे पहली चीज़ तो obviously that is alphabets, A B C D आपको लेटर्स मिले थे। तो ऑब्वियसली आपको लेटर्स मिले और लेटर्स को जब हमने ग्रुप किया और उसका कुछ सेंस निकला तो वो क्या बनता है, वर्ड। आपको पता है वर्ड का डेफिनेशन क्या होता है, group of letters which make some sense, then only we called it a word. तो आपने क्या देखा, फर्स्ट लेवल पे इंग्लिश दुनिया में की बात कर रहे हैं ना, फर्स्ट लेवल पे हमें क्या चीज़ मिली, सबसे पहले लेटर्स मिले, अल्फ़ाबेट्स मिले और उनको हम सही तरीके से अगर अरेंज करते हैं तभी वो क्या बनता है, वर्ड बनता है। फॉर एग्जाम्पल मान लो मैंने एक लेटर दे दिया सी, आपने फिर एक लेटर ले लिया टी और ले लिया ए। अगर आपने अरेंज किया, आपने बोला सर अरेंज करना था, हम अरेंज कर रहे हैं, सी टी ए आपने अरेंज किया, लेकिन वो क्या कोई वर्ड बना? नो। क्यों? क्योंकि सी टी ए कोई मीनिंग नहीं निकल रहा, तो इसलिए वो भले ही हमने ग्रुप ऑफ लेटर्स किया लेकिन वो वर्ड नहीं बना। ठीक है, तो वर्ड कब बनेगा, जब एक उसका मीनिंग निकले। सी ए टी, उसी लेटर्स को अरेंज किया और अच्छी तरीके से अरेंज किया ताकि उसका मीनिंग निकला। तो इस केस में हम कहेंगे कि इन लेटर्स को मिला के क्या बना, वर्ड। तो हमारा एक लेवल क्लियर हुआ, लेटर्स, लेटर्स को मिला के कुछ मीनिंगफुल सेंस निकल रहा है तो वो बन जाता है वर्ड। I hope आपको ये दो लेवल समझ आ रहे होंगे। अब स्विच करते हैं हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स वर्ल्ड में। तो सबसे बेसिक चीज़ जो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जैसे हमने यहाँ पे लेटर्स, देखिए अब आपको रिलेट करना है। इंग्लिश वर्ल्ड में हमने क्या बात करी थी, सबसे ग्राउंड लेवल पे लेटर्स। अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया में। जब आप इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया में आएंगे तो सबसे बेसिक चीज़ पता है क्या होती है, सबसे बेसिक चीज़ क्या मिलेगी हमें ताकि हम एक गैजेट बना पाएँ। अभी दिमाग में क्या रखना है, हमें गैजेट्स तक पहुंचना है, और इधर हमें क्या दिमाग में रखना है, हमें सेंटेंस तक पहुंचना है, राइट। आपको समझ में आ गया होगा, लेटर्स, वर्ड, सेंटेंस। और इधर पड़ेगा, मैं एक बार अभी क्लियर कर देता हूँ, सबसे ग्राउंड लेवल पर होगा Electronic Components, सेकेंड लेवल पे होगा सर्किट, थर्ड लेवल पे होगा gadgets, electronic gadgets, ठीक है, डिवाइसेस। तो चलिए बात करते हैं। सबसे बेसिक लेवल, जैसे आपने देखा लेटर्स बिखरे हुए हैं बहुत सारे, ऐसे हमारी इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया में सबसे बेसिक जो चीज़ होती है अगर मान ले तो वो होती है Electronics Components. क्या होता है? Electronics components. आपको एग्जांपल्स भी समझ में आ जाएंगे। Electronics Components का मतलब एलईडी हो गया, वायर हो गया, स्विच हो गया, बैटरीज हो गए, ऐसी छोटी-छोटी जो चीज़ें होती हैं जो आपको, आपको आपने देखा होगा मदरबोर्ड में छोटे-छोटे जो कंपोनेंट्स दिख रहे होते हैं वो हमारे Electronics Components हैं। तो ये कंपोनेंट्स ऐसे मान लो बिखरे हुए हैं, जैसे लेटर्स बिखरा हुआ था, बार-बार आप रिलेट करते चलना तो आपको समझ आएगा। तो जैसे लेटर्स बिखरे हुए थे, यहाँ पे भी ये कंपोनेंट्स बिखरे हुए हैं। अगर आप इसको क्या करते हो, सही तरीके से अरेंज करते हो, राइट, और अरेंज करते हो तो क्या बनेगा, एक क्लोज पाथ बनना चाहिए, एक सर, मतलब क्लोज्ड पाथ होना चाहिए। मान लो सर्कुलर नहीं है फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, बट वो क्लोज होना चाहिए, ओपन नहीं होना चाहिए, एक दूसरे से कनेक्टेड होना चाहिए किसी तरीके से। और अगर आपने सही कनेक्शन किया, ये भी एक दिक्कत है, इधर देखना, रिलेट करना, लेटर्स भी आपने ग्रुप किया लेकिन उसका सेंस निकलना था। यहाँ पे भी आपने Electronic Components एक लूप तो बना दिया, एक क्लोज पाथ तो बना दिया, लेकिन अगर वो सही कंपोनेंट सही डायरेक्शन में नहीं लगे होंगे ना, तो भी आप उसको सर्किट नहीं बोलोगे। जैसे यहाँ पे लेटर्स को हम वर्ड नहीं बोल रहे थे अगर उसका सेंस नहीं निकल रहा था, ऐसे ही यहाँ पे भी अगर Electronics Components को आपने ढंग से नहीं अरेंज किया है, और जैसे मान लो एग्जांपल ही लेते हैं, एक एलईडी सर्किट बना रहे हैं, उसमें एलईडी बल्ब चाहिए, बैटरी चाहिए, वायर चाहिए, मैंने सब दे दिया आपको, आपने अरेंज भी कर दिया, लेकिन आपने क्या किया, एलईडी को उल्टी लगा दी, है ना, पॉजिटिव नेगेटिव उल्टा कर दिया। तो आप कहोगे सर मैंने जो भी सर्किट बनाया वो तो सही बनाया है, लेकिन उसमें एलईडी चल नहीं रही, because आपने कंपोनेंट्स सही से नहीं अरेंज किए। तो इस तरीके से हम ये कहेंगे जो लेटर्स यानी कि जो आपने कंपोनेंट्स लिए थे, एलईडीज, वायर, बैटरी वगैरह, और उससे जो मिला के आप सर्किट बनाने की कोशिश कर रहे थे वो सर्किट नहीं बना क्योंकि उसका कुछ सेंस नहीं निकल रहा। इसी तरीके से आप समझ पा रहे होगे इंग्लिश और इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया को। लेटर्स लिया, लेटर्स को मिक्स किया और कुछ कॉमन उसका सेंस निकल रहा था तो वो वर्ड बन गया। इधर भी Electronics Components लिए, उसको सही तरीके से अरेंज किया उसके राइट कॉन्फ़िगरेशन में, तो वो क्या बना, सर्किट बना। I hope आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। अब एक एग्जांपल देता हूँ, सर्किट का मतलब आप समझ लेना। सर्किट का मतलब होता है it is use to accomplish a task. मतलब सर्किट की हेल्प से हम क्या करते हैं, सर्किट बनाया ही क्यों जाता है, ताकि हमारा कोई एक काम हो सके। एग्जाम्पल समझना अच्छे से। फॉर एग्जाम्पल आपको पता है कि आपके घरों में एक वाटर लेवल इंडिकेटर वाला बहुत सारे घरों में होता है कि पानी की टंकी जब भर जाती है तो आवाज़ आती है पानी की टंकी भर गई है, तो आप उसके लिए एक डिवाइस खरीद के लाते हो, राइट। तो उसको भी आप खोलोगे मतलब आप खोलना नहीं, <laughs> बट आपको पता है कि वो चीज़ें भी एक डिवाइस होती है, तो उसके अंदर आप देखोगे तो एक बोर्ड होगा, उस पर कुछ कंपोनेंट्स लगे होंगे, तो वो भी क्या हुआ, सर्किट हुआ। तो मैं कहना ही चाह रहा हूँ सर्किट का मतलब क्या होता है, सर्किट के वजह से आप कोई टास्क कंप्लीट कर पाते हो। तो आपने देखा वो वाटर लेवल इंडिकेटर के लिए हमने एक पूरा प्रॉपर सर्किट बना दिया ताकि वो वही काम हमेशा करते रहेगा, पानी की टंकी भरेगी और वो आवाज़ निकालते रहेगा, that's it. तो आप समझ पा रहे हो सर्किट का और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हो सकते हैं। जैसे मान लो आपके, आप जो एग्जांपल ले सकते हो ऑटोमेटिक डोर लॉक, अगर आप किसी रेस्टोरेंट में जाते हो ऑटोमेटिकली डोर ओपन हो जाता है, आप उसके कुछ रेंज में जाते हो तो ये सेंसर पे वर्क कर रहा है, तो ऑब्वियसली वो एक डेडिकेटेड टास्क है उसका, तो वो किससे अकम्प्लिश हो रहा है, because of the circuit which is there inside the restaurant for operating that door. वो डोर को ओपन क्लोज करने के लिए उसका प्रॉपर काम है, वो वही करते रह रहा है। तो आप समझ पा रहे होंगे सर्किट का मतलब क्या होता है। चलिए हम लास्ट लेवल पे आते हैं अब। जैसा कि हमने बात करी, फिर से रिवाइज करते हैं, राइट। सबसे पहले बात करें इंग्लिश वर्ल्ड में लेटर्स मिलाए, उसका कुछ सेंस निकला तो बना वर्ड। Electronic Components मिलाएं, उसको सही तरीके से अरेंज किया तो बना सर्किट, ठीक है। थर्ड लेवल पे अगर हम इंग्लिश में बात करें तो हमारे हम पहुंचे थे वर्ड्स पे। अगर वर्ड्स को ग्रुप टुगेदर किया और उसका फिर से कुछ सेंस निकल रहा है तो हम पहुंच जाएंगे sentence. For example he is going, अगर हमने ही गोइंग is लिख दिया, ये तीनों वर्ड अलग अलग रेंज के, तो उसका सेंस नहीं है। लेकिन अगर he is going कहा तो एक सेंस है और वो एक सेंटेंस कहलाएगा। इधर हम बात करते हैं, अगर एग्जाम्पल लेते हैं एक मोबाइल फ़ोन का, तो हमारा टॉप लेवल क्या था, gadgets, electronic gadgets. Mobile phone एक इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स है। अगर हम इलेक्ट्रॉनिक गैजेट की बात करें तो उसमें भी बहुत सारे सर्किट्स लगे रहते हैं। हमने बोला ना कि group of words make sentence, है ना, group of words which making some sense will become sentence. यहाँ पे group of circuits which is having some output, उसका कुछ रिजल्ट बनकर आ रहा है उसके सर्किट्स को मिला के, तो वो कहलाएगा हमारा इलेक्ट्रॉनिक गैजेट। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें जैसे मोबाइल फ़ोन है, उसमें बहुत सारे अलग अलग टाइप के सर्किट्स होते हैं। टच सेंसिंग के लिए अलग सर्किट है, कैमरे के लिए अलग सर्किट है, है ना। फिर आप बटन्स जो भी यूज़ हो रहे हैं, टॉर्च जला रहे हो, बहुत सारे फीचर्स है, राइट। वाइब्रेशन हो रहा है, आप शेक करोगे फ़ोन, उसके बाद से फ़ोन लॉक हो जाए, ऐसे बहुत सारे फीचर्स हैं। तो वो सर्किटरी, एंटीना का सिस्टम, फ़ोन हमारा कैसे कॉल लग रहा है, नेटवर्क कैसे कनेक्ट होता है, सबके लिए अलग अलग सर्किटरी अंदर लगी हुई है। तो वो सर्किट्स क्या थे, सेकेंड लेवल पर हम बात करी तो सर्किट्स को ग्रुप टुगेदर करेंगे और सही तरीके से करेंगे तो क्या बन जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स। तो I hope आपके दिमाग में ये क्लियर हो गया होगा कि आखिर ये इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट छोटे छोटे चीज़ें क्या होती हैं। वो ब्रेड, वो ग्रीन कलर का जो मदरबोर्ड होता है उसके ऊपर ही छोटे छोटे कंपोनेंट्स लगे रहते हैं, तो उन्हें क्या बोलेंगे। तो ऑब्वियसली मदरबोर्ड जो है एक तरीके से बहुत सारे कंपोनेंट से मिलकर बना हुआ है और तुम्हारा एक तरीके का सर्किट है। सो I hope ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी आपको। तो हमने यहाँ डिस्कस किया कि आखिर Electronic Components क्या होते हैं, सर्किट क्या होता है और इलेक्ट्रॉनिक gadgets क्या होता है। ये मैंने बिल्कुल बेसिक वीडियो रखी है और ये मेरा अपना एक टिप्स एंड ट्रिक है ताकि मैं बच्चों को अच्छे से समझा पाता। आप नोटिस करना कि ये जो मैंने एग्जाम्पल दिए इसे आप हमेशा याद रखोगे। तो चलिए इसी के साथ आ, इस वीडियो को एंड करते हैं और आपके जो भी कमेंट्स होंगे आप प्लीज़ वीडियो के कमेंट्स में लिखें और आने वाली वीडियोस जो होंगी इसी प्लेलिस्ट में ऐड ऑन करते रहूँगा मैं इलेक्ट्रॉनिक्स के रिलेटेड। और आपको एक और चीज़ शेयर करनी थी मुझे कि हमने अपना रोबोटिक्स समर कैंप भी लॉन्च किया है, आप चाहें तो हमसे जुड़ सकते हैं, राइट। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay home stay safe. Thank you, thank you so much.